नमस्कार दोस्तों, cgpakwan में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई हूँ mungfali Chikki की रेसिपी और इसे बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए फिर चिक्की बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने लिया है आधा किलो mungfali है और आधा किलो गुड़ लिया है, यानी कि जितना mungfali लिए हैं उतना ही हमने गुड़ लिया है। तो यहाँ पर गैस पे चढ़ा दिया है कढ़ाई और इसमें डाल दिए है mungfali और इसको अच्छे से भून लेंगे। तो इसको धीमे आंच में ही अच्छे से भून लेना है। तो देखिए फ्रेंड, mungfali हमारे अच्छे से भुन गई है। देखिए छिलका भी इसका निकल रहा है। तो यहाँ पर देखिए mungfali के छिलके निकाल लिए हैं और यहाँ पर फिर से कढ़ाई चढ़ा दिए हैं। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच देसी घी। तो घी हमारा पिघल गया है। अब इसमें डाल देते हैं एक चम्मच के करीब शक्कर, जिससे कि चिक्की जब खाएंगे तो दांतों में नहीं चिपकेगा। तो इस तरह के शक्कर को अच्छे से पिघला लेंगे। और यहाँ पर हमने गुड़ को दरदरा सा कूट के लिया है। तो चलिए फिर इसमें अब गुड़ डाल देते हैं। तो देखिए धीमे आंच में गुड़ को अच्छे से पिघला लेना है। और यहाँ पर ज़रूरत पड़े फ्रेंड तो आप एक चम्मच पानी डाल सकते हैं। मैंने पानी यूज नहीं किया है अभी। तो देखिए गुड़ हमारा पिघलने लगा है। तो देखिए गुड़ अच्छे से पिघल गया है। इसको इसी तरीके से चम्मच चलाते हुए अच्छे से पका लेना है गुड़ को। और mungfali Chikki बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड। घर पे आप ढेर सारी mungfali Chikki बना के रख सकते हैं और पूरे ठंडी का मज़ा ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए गुड़ अच्छे से पिघल गया है और पकना शुरू हो गई है। तो देखिए अब इसमें बुलबुला आना शुरू हो गया है गुड़ में। तो चलिए फ्रेंड्स इसे चेक करके देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा गुड़ लिया है। तो देखिए यहाँ पे अभी नरम है, हमें कड़क वाला गुड़ चाहिए। जब हाथ से गुड़ को तोड़े तो आसानी से टूट जाए, वैसा ही हमें गुड़ का पाक चाहिए। तो देखिए गुड़ अच्छे से फूल गया है। तो एक बार फिर से चेक करके देखते हैं पाक आया है कि नहीं आया है। थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर गुड़ अच्छे से टूट रहा है। हमें इसी तरीके का गुड़ चाहिए। देखिए आसानी से टूट रहा है। तो हमारे गुड़ का पाक आ गया है। तो चलिए अब इसमें डाल देते हैं छिली हुई mungfali और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस को कर देंगे बंद। तो देखिए mungfali अच्छे से मिक्स हो गई है।
तो यहाँ पर देखिए हमने पहले से घी लगा के रखा है थाली में, तो इसमें डाल देते हैं mungfali. तो इसको फटाफट से इसमें पलट देंगे जल्दी से, नहीं तो सूखने के बाद ये अच्छे से सेट नहीं होता है। तो यहाँ पर हमने लिया है पॉलीथीन, इसमें भी हमने घी लगा के लिया है। थोड़ा सा इसको फैला देंगे। तो चलिए फिर इस पॉलीथीन के इसके ऊपर रख लेते हैं और इसको बेलन से अच्छे से बेल लेंगे। और पत, मोटा पतला जि, जिस भी बनाना हो उस आकार में आप बना सकते हैं। तो बेलन से इसको अच्छे से बेल लेंगे, सेट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर बेलन में अच्छे से बेल लिया है। अभी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, खासकर ठंडी के मौसम में बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसे बनाना भी बहुत आसान है, घर पे बना के आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए फिर इसे निशान लगा देते हैं, जब भी जब इसे निकाले चिक्की को तो आसानी से निकल जाए। तो यहाँ पे इस तरीके से मैं निशान लगा के छोड़ रही हूँ। तो मैं इसे स्क्वायर शेप में काट रही हूँ। इसी तरीके से सभी में निशान लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने सभी में निशान लगा दिए हैं। अब इसको अच्छे से ठंडा कर लेंगे। एक घंटे, कम से कम एक घंटे में अच्छे से सेट हो जाता है। तो देखिए आसानी से हमारी चिक्की निकल रही है। तो देख पा रहे हैं हमारी चिक्की अच्छे से बन के हो गई है तैयार। अब इसे डिब्बे में भर के रख सकते हैं और पूरे ठंडी भर चिक्की का मज़ा ले सकते हैं फ्रेंड्स। तो इसी तरीके सारे चिक्की को निकाल लेंगे। और वीडियो पसंद आया हो फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल में आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।
तो यहाँ पर देखिए हमारी टेस्टी टेस्टी चिक्की बनके तैयार हो गई है mungfali Chikki.